नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWSONE11 और मैं हूं आपके साथ निर्भय किशोर। आज हम बात पीएम केयर फंड की करेंगे, बात हम प्रधानमंत्री मोदी की सहायता की करेंगे। दरअसल जिस तरीके से कोरोना का कहर जब देश में शुरुआत हुई तो उस बीच स्थिति से निपटने के लिए पीएम केयर फंड बना। इस पीएम केयर फंड में लोग दान देने लगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खुद ही ट्विटर के माध्यम से लोगों से जब भी उन्होंने जुड़ाव किया तब उन्होंने लोगों से अपील की कि आप पीएम केयर फंड में दान करें, इस विपदा की स्थिति में देश को आपके सहयोग की जरूरत है। लेकिन जैसे ही पीएम केयर फंड बना उसके बाद विपक्ष जो था वो लगातार आरोप लगाने लगा। दरअसल पीएम केयर फंड का नाम बदल करके, पहले इसका नाम कुछ और था और बाद में उसका नाम बदल करके पीएम केयर फंड बनाया गया। पीएम केयर फंड बनने के बाद उस पर सवाल उठने लगे थे। जो विपक्ष था उसने पीएम केयर फंड की ऑडिट की मांग शुरू कर दी थी कि आखिर में क्या खर्च हो रहा है, कैसे खर्च हो रहा है, इसकी उन्हें जानकारी चाहिए। इसके बाद अब पीएमओ ने इसकी जानकारी दी है। दरअसल पीएम केयर फंड से 3100 करोड़ रुपए खर्च हुए हैं और ये खर्च का पूरा ब्यौरा आया है। इस ब्यौरे के अनुसार बताया गया है कि देश में कोरोना से लड़ने के लिए जो भी जरूरतें हैं उस जरूरतों के हिसाब से खर्च किए गए हैं और इसमें से 3100 करोड़ जो खर्च किए गए हैं उसमें से 2000 करोड़ रुपए जो हैं वो वेंटिलेटर के लिए खर्च किए गए हैं। यानी कि भारत में वेंटिलेटर की कमी है और उसको खरीदने के लिए, स्वास्थ्य व्यवस्था को मजबूत करने के लिए पीएम केयर फंड से 2000 करोड़ रुपए जो है वो इसके लिए दिए गए हैं। इसके अलावा 1000 करोड़ रुपए जो है वो माइग्रेट लेबर के लिए दिए गए हैं, वो मजदूरों के लिए दिए गए हैं, प्रवासियों के लिए दिए गए हैं जो कि परेशान हैं और इस विपदा की स्थिति में सबसे ज्यादा परेशानी उन्हीं को झेलना पड़ा है। इसके साथ-साथ इस स्थिति से निपटने के लिए और इसमें सबसे ज्यादा जो जरूरी है वो है कोरोना के खिलाफ लड़ने के लिए वैक्सीन। इस वैक्सीन के लिए भी पीएम केयर फंड से 100 करोड़ रुपए दिए गए हैं। बिहार में भी, माफ कीजिएगा, देश में जिस तरीके से कोरोना का कहर बढ़ता जा रहा है उस बीच स्थिति से निपटने के लिए खास करके सबसे ज्यादा जो जरूरी है वो है वैक्सीन की तैयारी। वैक्सीन बनाए भी जा रहे हैं, भारत में इसको लेकर के तैयारी जोर शोर से चल रही है। कई ऐसे देश हैं जो इस तैयारी में जुटे हुए, इस बीच भारत भी है और इसको लेकर के इसमें किसी भी तरीके की पैसे की कमी ना हो जिसके कारण स्थिति बिगड़े, इसलिए पीएम केयर फंड से 100 करोड़ रुपए वैक्सीन निर्माण के लिए प्रधानमंत्री ने खुद दिया है और इसकी जानकारी पीएमओ ने दी है। दरअसल जिस तरीके से स्थिति बदल रही है, कोरोना संक्रमण के बीच पीएम केयर फंड बनाया गया था और पीएम ने खुद इसका आह्वान किया था। आपने भी देखा था ट्विटर पर भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लोगों से अपील की थी, बहुत सारे लोगों ने दान किया था। इसमें सुर्खियों में रहे तो उस वक्त अक्षय कुमार जिन्होंने दान दिया था, इसके अलावा और भी बहुत सारे लोगों ने दान दिया था, खिलाड़ियों ने दान दिया था, फिल्मी हस्तियों ने दान दिया था, सभी लोगों ने दान दिया था और इसमें जो पैसे आए उसके बाद अब इसका लिस्ट आया है। प्रधानमंत्री कार्यालय के मुताबिक इकतीस सौ करोड़ में से 21 करोड़ रुपए से वेंटिलेटर खरीदे जाने जाएंगे। उन्हें 100 करोड़ रुपए प्रवासी मजदूरों के लिए, 1000 करोड़ रुपए जो मैंने बोला था कि प्रवासी मजदूरों के लिए, 100 करोड़ रुपए जो वो हैं वो दवाओं के लिए जो बनाए जा रहे हैं वैक्सीन उसके लिए, और साथ ही साथ 2000 वेंटिलेटर, 2000 करोड़ रुपए जो है वो वेंटिलेटर खरीदने के लिए दिए हैं। हालांकि इसको लेकर के पीएम केयर फंड को लेकर विपक्ष लगातार सवाल उठाता रहा था और उसमें भी खासकर कांग्रेस, कांग्रेस की तरफ से इसकी ऑडिट की मांग जो की जा रही थी और इसको लेकर के सुप्रीम कोर्ट में भी चुनौती दी गई थी। कोरोना वायरस जैसी महामारी से निपटने के लिए पीएम केयर जो कोष बनाए गए हैं, गठन किए गए हैं, इसके संवैधानिक वैधता को चुनौती देने वाली याचिका को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया था। जब सुप्रीम कोर्ट में यह मामला पहुंचा था उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने इसको खारिज कर दिया था। हालांकि अर्थव्यवस्था की स्थिति से देश अब परेशान है, लेकिन इसके बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक ऐलान किया है और इसको लेकर के उन्होंने देश की आर्थिक हालात को देखते हुए मजबूत बनाने के लिए उन्होंने ऐलान किया और इसमें उन्होंने मंगलवार की रात को खुद जनता को संबोधित किया। उस दौरान उन्होंने एक पैकेज की घोषणा की थी और वो पैकेज था 20 लाख करोड़ रुपए का। इस घोषणा के बाद उन्होंने कहा था कि सारी जो इस 20 लाख करोड़ रुपए जो खर्च होंगे इसका पूरा ब्यौरा कैसे खर्च किया जाएगा, क्या किया जाएगा, इसको लेकर के वित्त मंत्री और वित्त मंत्रालय की तरफ से इसकी जानकारी दी जाएगी। हालांकि उसके बाद निर्मला सीतारमन वित्त मंत्री और साथ ही साथ वित्त राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर उनके साथ आए और उन्होंने अब दिन मांगा है कि एक एक करके, क्योंकि पैसे का जो रकम है वो बहुत ज़्यादा है, तो एक बार में एक साथ पूरे खर्च का ब्यौरा नहीं दिया जा सकता, इसलिए धीरे धीरे करके वो इस पूरे स्थितियों को सामने लाएंगे। लेकिन इस बीच एक विभाग जो है लघु कुटीर उद्योग को लेकर के उन्होंने एक रोड मैप तैयार कर दिया है, बता दिया है लोगों को, और आगे आने वाली स्थिति में वो धीरे धीरे जो 20 लाख करोड़ रुपए जो प्रधानमंत्री ने खुद इसकी घोषणा की थी स्पेशल पैकेज के लिए ताकि देश सशक्त बने, उसके बाद अब इस पैकेज का पूरी तरीके से कैसे कैसे क्या करना है जानकारी दी जाएगी। लेकिन फिलहाल पीएम केयर फंड से जानकारी देना इसलिए जरूरी हमने समझा ताकि आपने भी दान दिया है और आपके दान का इस्तेमाल सही जगह हो रहा है या नहीं, इसकी जानकारी आपको रखनी जरूरी है। इसके साथ साथ और भी तमाम बड़ी खबरों को हम आपके सामने लेकर के आते हैं, आपके साथ लेकर के आते हैं, साझा करते हैं। इसलिए NEWSONE11 के साथ जुड़िए, हमारे Facebook पेज को Like करिए, साथ ही साथ आप हमारे यूट्यूब पेज को Subscribe जरूर करिए। बने रहे NEWSONE11 के साथ। नमस्कार।
बिहार और झारखंड की तमाम खबरों के लिए हमारे YouTube चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।